Hi everyone, welcome back to my channel beginning point. एक आदमी के बैंक अकाउंट में पचास हज़ार रुपये हैं, दूसरे आदमी के बैंक अकाउंट में पचास करोड़ रुपए हैं और तीसरे आदमी के बैंक अकाउंट में पचास हज़ार करोड़ रुपए हैं। अब ये जो डिफरेंस है इन तीनों के बैंक अकाउंट में, ये जो इतना गैप होता है हमारी कमाई में और हमारे समाज में जो इतना गैप है लोगों की वेल्थ में, आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे और यकीनन हम तीसरे बंदे के बारे में बात करने वाले हैं जिसके बैंक अकाउंट में पचास हज़ार करोड़ रुपए थे। तो ये क्या डिफरेंस होता है, मैंने अपने इतने टाइम के जो कुंडली का रिसर्च होता है, बहुत सारे क्लाइंट्स की कुंडली को चेक करने के बाद, स्पेशली जो बहुत ज़्यादा रिच क्लाइंट्स हैं, जो बहुत ज़्यादा वेल्दी क्लाइंट्स हैं, उनके कुंडली को स्टडी करने के बाद मुझे कुछ पॉइंटर्स मिले हैं जो आज मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। हो सकता है वो पॉइंटर्स आपकी कुंडली के साथ मैच ना करें, हो सकता है वो आपकी कुंडली के साथ एग्जैक्टली मैच करें, और ये भी हो सकता है कि वो पॉइंटर्स आपकी कुंडली के साथ कुछ टाइम बाद मैच करें। तो प्लीज़ अगर मुझसे कोई गलती हो जाए तो आ, मुझे जज ना करें और मेरी सिचुएशन को समझें कि मैंने बहुत रिसर्च करने के बाद ये वीडियो बनाई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो बेसिक धन योग होते हैं, जैसे कि उसका दूसरे, पांचवे या नाइन्थ और इलेवेंथ हाउस के जो स्वामी होते हैं उनका आपस में एक साथ बैठना या उनका इंटरकनेक्टेड होना या उसका पहले हाउस के स्वामी के साथ कोई कनेक्शन बनाना, ये तो होते हैं बेसिक धन योग। और ये मोस्टली लोगों की कुंडली में एक या दो तो मिल ही जाते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं होता है कि किसी की कुंडली में कोई धन योग ही ना हो। लेकिन जो आज मैं आपको बताने वाली हूँ वो मैं आपको एक तरीके से mega wealth के बारे में बताने वाली हूँ कि जिसकी कुंडली में बेहिसाब पैसे के योग होते हैं। तो ऐसा पहला केस जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी वो है नक्षत्रों का। नक्षत्रों का बहुत बड़ा रोल होता है हमारी कुंडलियों में, और बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स होते हैं जो सिर्फ ग्रह देखकर या प्लैनेट्स को देखकर या हमारे जो हाउसेस का नंबर है उनको देखकर ही हमारी कुंडली का डिस्क्रिप्शन या योग बताते हैं। लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो नक्षत्र होते हैं। अगर आपको उनके बारे में डेप्थ में पढ़ना है तो आप ऋग्वेद में डेप्थ में नक्षत्रों के बारे में रिसर्च कर सकते हैं कि हर एक नक्षत्र को कौन कंट्रोल करता है, कौन इसका स्वामी है, किसका मतलब क्या है। क्योंकि अगर आप नक्षत्रों को ध्यान से पढ़ेंगे तो आप अपनी डेली लाइफ के बारे में भी जो सिचुएशंस आपकी लाइफ में पैदा हो रही हैं उन तक के बारे में क्लैरिटी ले सकते हैं नक्षत्रों से। तो फिलहाल जो आज का हमारा टॉपिक है, 27 नक्षत्र जो हमारे टोटल होते हैं उनमें से सिर्फ सात ऐसे नक्षत्र मुझे मिले हैं अपने क्लाइंट्स की कुंडली में। और ये मैं सिर्फ पाँच छः क्लाइंट्स की बात नहीं कर रही हूँ, मैं कम से कम 500 या 600 क्लाइंट्स की बात कर रही हूँ। और उनमें से सारे क्लाइंट्स नहीं हैं, कुछ मैंने फेमस पर्सनालिटीज़ की कुंडली में भी चेक किया है जो बहुत ज़्यादा फेमस और रिच हैं।
तो सात ऐसे नक्षत्र निकल कर आए हैं जो अगर आपकी कुंडली में अच्छी पोजीशन में हो, सेकंड या इलेवेंथ हाउस में या टेंथ हाउस में भी हो तो और आपके लग्न में भी हो, तो भी ये आपको मेगा वेल्थ यानी कि बेहिसाब पैसा देते हैं। अब ये नक्षत्र कौन-कौन से हैं? ज्येष्ठा, धनिष्ठा, पूर्वा फाल्गुनी, विशाखा, रोहिणी, पुनर्वसु, ये सात ऐसे नक्षत्र हैं जो अगर आपकी कुंडली में सही जगह पर हों और बहुत अच्छी पोजीशन में हो तो ये मेगा वेल्थ देते हैं। और अगर आपकी कुंडली में ये नहीं है या आ, मतलब आपको तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एक रिसर्च है। हो सकता है आपकी कुंडली में जो नक्षत्र हो वो भी यही मेगा वेल्थ इंडिकेट कर रहा हो, लेकिन आज की जो वीडियो है वो मैं अपनी रिसर्च के ऊपर बना रही हूँ, तो आपको बिल्कुल भी डिप्रेस या परेशान होने की या स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम सेकंड केस के बारे में बात करते हैं। ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, हो सकता है बहुत सारे लोग कहें कि मैं गलत कह रही हूँ, लेकिन मैंने ये बहुत सारी कुंडलीज में चेक करने के बाद ये इन्फॉर्मेशन निकाली है। अगर किसी की कुंडली में सन, मार्स, वीनस या सैटर्न, सूर्य, मंगल, शुक्र या शनि नीच के हों, स्पेशली अगर ये एकादशांशा चार्ट में हो, डी इलेवन चार्ट में हो, तो ये मेगा वेल्थ इंडिकेट करते हैं। जी हाँ, ये मेगा वेल्थ इंडिकेट करते हैं, बेहिसाब पैसा इंडिकेट करते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि जो कोई प्लैनेट कभी नीच का होता है, मतलब हमारी कुंडली में वो अपने डेबिलिटेशन पे बैठा होता है, वो प्लैनेट हमको बहुत सारे अवगुण देता है, हमको बहुत सारी खामियां देता है, लेकिन इन रिटर्न वो प्लैनेट हमको बहुत ज़्यादा पैसा देता है। ये मैंने अपने बहुत सारे क्लाइंट्स की कुंडली को चेक करने के बाद आपको बात बताई है। हो सकता है उस प्लैनेट का नीच राशि में होने का परिणाम ये हो कि आप बहुत ज़्यादा ड्रिंक करते हो, आप बहुत ज़्यादा स्मोक करते हो, आप झूठ बोलते हो, आप अपने रिलेशनशिप में लॉयल नहीं हो, या आपका कभी कोई रिलेशनशिप टिकता ही नहीं हो। सारे ड्रॉबैक्स हो सकते हैं, लेकिन एक प्लस पॉइंट ये होता है कि आपके पास बेहिसाब पैसा होता है, क्योंकि कभी-कभी बेहिसाब पैसा ही परेशानियों की जड़ बन जाता है। वो केस यहाँ पे हो सकता है, लेकिन पैसा एक बार आता ज़रूर है। और स्पेशली जब ये प्लैनेट्स नीच के होके या तो फर्स्ट हाउस में बैठे हों, फोर्थ में, सेवेंथ में, टेंथ में या इलेवेंथ हाउस में, तो ये और भी ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाते हैं पैसे की दृष्टि से।
और मैंने यहाँ पे डी इलेवन चार्ट की बात करी है, एकादशांशा चार्ट की, क्योंकि वो जो चार्ट होता है वो स्पेशली बताता है कि हमारी जीवन में हमारे पैसे की स्थिति कैसी रहेगी। वो चार्ट ही बनाया गया है वेल्थ को चेक करने के लिए जो हम अपनी लाइफ में एक्वायर करते हैं। तो वो एकादशांशा चार्ट से मुझे ये इन्फॉर्मेशन पता चली है। तो ये दो ऐसे पॉइंट्स हैं, एक तो नक्षत्रास का और दूसरा डी इलेवन चार्ट का, जो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी कि ये दो ऐसे टॉपिक हैं जहाँ पे मुझे पता चला कि हाँ, इतना पैसा आने का रीज़न ये है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Please like and subscribe to my channel.